हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्रिया मंगलानी और आपका क्लियर Concepts में बहुत बहुत स्वागत है। ये एक ऐसा चैनल है जहाँ पे आपके सारे स्कूल के कॉन्सेप्ट्स एकदम इजी तरीके से क्लियर हो जाते हैं। सो बिना किसी रुकावट के चलो शुरू करते हैं। होय होय एवरीवन, सो आज हम लोग हिस्ट्री का लेसन नंबर 2 इंडिया इवेंट्स आफ्टर 1960 का लेक्चर नंबर 1 देखने वाले हैं। इसमें ये चैप्टर में हम लोग इंडिपेंडेंस के बाद जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स हुए 1960s में वो हम लोग सीखने वाले। ओके, सो हम लोग इम्पोर्टेंट इवेंट्स जो हुए हमारे फ्रीडम स्ट्रगल के बाद वो देखने वाले हैं। सबसे पहले तो हमको जो बेसिक्स है वो याद रखना होएगा, जो चैप्टर की शुरुआत में है कि हमारा इंडिया कब इंडिपेंडेंट हुआ। हमारा इंडिया 1947 में इंडिपेंडेंट हुआ और इस दिन को कहा जाता है इंडिपेंडेंस डे। ओके, उसके बाद हमारे इंडिया ने कभी कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क एक्सेप्ट किया, यानी हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का बुक है, ओके, जिससे हमारा गवर्नमेंट चलता है, हमारा सब लॉ, सब राजनीति चलती है, कॉन्स्टिट्यूशन का बुक, वो कभी एक्सेप्ट किया इंडिया ने, वो 1950 को एक्सेप्ट किया और इस दिन को हम लोग रिपब्लिक डे बोलते हैं। ठीक है, इस दिन पे कहा जाता है कि we became a sovereign democratic nation. Sovereign मतलब इंडिपेंडेंट हो गए, हमारे ऊपर कोई फॉरेन का जो, अ, ये कंट्री है या देश है हमारे ऊपर राज करके नहीं वापस से रूल कर सकता है। ओके, सो ये था हमारा 1947 एंड 1950 का सिग्निफिकेंस। ओके, अभी इसके बाद देखो, भले ही हम लोग का कॉन्स्टिट्यूशन बुक आ गया, हमारा इंडिपेंडेंस हो गया, सब कुछ हो गया, बट आपको ये याद रखना पड़ेगा हमको ब्रिटिशर्स लूट के गए थे, हमको तबाह करके चले गए थे वो लोग, बराबर। सो इंडिपेंडेंस के बाद भी there were a lot of issues, a lot of problems जो हमारा सोसाइटी फेस करता है। सबसे पहला था पैसे का प्रॉब्लम। मैंने क्या बोला, लूट के चले गए वो लोग, तो हमारे पास इकोनॉमिक का इश्यूज था, सबके पास बहुत कम पैसा था, सब, सब जगह गरीबी थी। ठीक है, फिर दूसरा था पॉलिटिकल इश्यूज। आपको ये याद रखना होगा कि जब हमें इंडिपेंडेंस मिल गया, इंडिपेंडेंस के बाद बहुत ही हल्ला बोल हो गया, सारे देश जो है वो डिवाइड होने को शुरू हो गए, बरोबर। कुछ देश जो है वो पाकिस्तान जा रहे थे, कुछ देश जो थे वो इंडिया में रहने को चूज़ कर रहे थे। So there was political instability. Okay, stable government भी नहीं था। एंड थर्ड था सोशल इश्यूज। जैसे मैंने बोला कि अनपढ़ थे सब लोग, इलिटरेट थे सब लोग, एजुकेशन सेक्टर हमारा एकदम पीछे था, हम लोग का टेक्नोलॉजी वगैरह भी पीछे था। ओके, एंड बाकी की दुनिया आगे चली गई थी, तो हमारे पास ये सारे इश्यूज थे।
अभी ऑब्वियसली हमने एक गवर्नमेंट फॉर्म किया, बराबर, कॉन्स्टिट्यूशन एक्सेप्ट हुआ, एक गवर्नमेंट फॉर्म किया, हम सोवरेन देश बन गए, इंडिपेंडेंट देश बन गए। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने बोला कि हम इसके सोल्यूशंस निकालेंगे, जो प्रॉब्लम्स हैं इनके सोल्यूशन निकालते। तो सबसे पहला जो सोल्यूशन निकाला वो था एस्टेब्लिशमेंट ऑफ प्लानिंग कमेटी। ठीक है, अभी प्लानिंग कमेटी क्या होती है, एक कमेटी है जिसमें लोग बैठते हैं और प्लान बनाते हैं कि हमारा जो इंडिया का देश है वो कैसा होना चाहिए, या हम लोग हमारे देश में कौन से, अ, चीज़ें ला-, लागू कर सकते, लागू कर सकते हैं जिसके थ्रू हमारा देश ज़्यादा प्रोग्रेस कर पाए। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी होता है क्योंकि जब तक आप एक प्लान नहीं बनाओगे आपका देश कैसा होना चाहिए, कैसा प्रोग्रेस होना चाहिए, आप कैसे उसको अप्लाई करोगे, right. So there was establishment of planning committee. Second था इंडस्ट्रियलाइजेशन। हमने डिसाइड किया कि हमें हमारी इंडस्ट्रीज़ जो है इंक्रीज़ करना पड़ेगा। अगर हम हमारे देश की इंडस्ट्रीज़ इंक्रीज़ करेंगे तो हमारे देश के ही, अ, प्रोडक्ट्स लोग बाय करेंगे और हमारा देश फिर से क्या हो जाएगा, अमीर हो जाएगा। समझ रहे हो बात? टेक्नोलॉजी को उन्होंने ये किया। सो ये जो दो है, ये दोनों, अ, सॉल्यूशंस किसके थे? प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस थे, इकोनॉमिक प्रॉब्लम के सॉल्यूशन थे। Planning committee and industrialisation economic problem को सॉल्व करेंगे। थर्ड जो था वो था successful conduct of elections and faith in democratic traditions. ठीक है, सो अभी जो गवर्नमेंट फॉर्म हुई, गवर्नमेंट को ये दिलासा दिलाना था लोगों को कि बाबा मैं अच्छा हूँ, तुम मेरे पे भरोसा कर सकते हो। तो उसके लिए उन्होंने सक्सेसफुल इलेक्शंस जो है वो कंडक्ट करने को शुरू कर दिया, लोगों पे ध्यान देने को शुरू कर दिया, उनके प्रॉब्लम्स को सुनते थे वो लोग। तो उस तरीके से डेमोक्रेसी क्या होती है ये लोगों को उन्होंने बताया कि तुम्हारे ही राज में सब कुछ है, तुम्हारे ही हाथ में सब कुछ है, गवर्नमेंट भी तुम ही वोट करोगे, वोट करो वोट करो, ऐसे अवेयरनेस जागरूकता बत-, बढ़ाने लगे। थर्ड क्या था? थर्ड, अ, थर्ड था हमारा policies and programmes for weaker section of society. ठीक है, फिर वो लोग पॉलिसीज़ बनाने लगे, गवर्नमेंट बन गई तो गवर्नमेंट बनाने के बाद पॉलिसीज़ बनाने लगे कि जो, अ, रिजर्व्ड कैटेगरी के हैं, जो बहुत ही बैकवर्ड क्लासेस है, उनके लिए हम क्या कर सकते हैं, उनके लिए हम रिजर्वेशन कर सकते हैं, उनके लिए हम जॉब्स दिला सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से पॉलिटिकल एंड सोशल इश्यूज़ के भी सोल्यूशन उन्होंने निकाले। आई होप आपको ये समझ गया। अभी हम लोग एक्चुअल चैप्टर में शुरुआत करेंगे। वो इंट्रोडक्शन था कि हमने क्या ओवरऑल किया। अभी हम लोग एक्चुअल शुरुआत करेंगे 1960s से। ठीक है, 1960s में क्या-क्या हुआ, क्या-क्या सीन चल रहा था, तो हम लोग अभी 1960s में टाइम ट्रैवल करके चल, चले जा रहे हैं। सबसे पहला सबसे पहले गोवा, दीव एंड दमन, ये जो तीन देश थे, मतलब सॉरी तीन जो स्टेट्स थे, ये ना पहले पोर्टुगीज़ के रूल में थे, ठीक है। हमारे इंडिपेंडेंस होने के पहले ये पोर्टुगीज़ के रूल में थे, उनके लैंग्वेज ही वो लोग बोलते थे, उनके ट्रेडिशन ही वो लोग फॉलो करते थे। बट इंडिपेंडेंस के बाद they were freed from Portuguese rule, okay, and they became a part of Indian federation, ठीक है। फेडरेशन का मतलब क्या होता है, इंडिया के कंट्री का एक पार्ट बन गया। मैंने आपको बोला ना पहले ही कि जैसे ही इंडिपेंडेंस मिला, बहुत सारे देश जो थे वो लोग ने डिसाइड किया कि उनको इंडिया के साथ रहना है, कि उनको पाकिस्तान के साथ रहना है, कि उनको इंडिपेंडेंट देश बनना है, करेक्ट। सो बहुत पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी थे, ओके। तो Goa, Diu, Daman, they became a part of Indian federation. Second, India and China northern border tension, border tension, okay. अभी ये बहुत इंटरेस्टिंग सीन है। एक्चुअली 1960s में क्या हुआ ना, चाइना के पास एक देश आया जिसका नाम था टिबेट, ठीक है। चाइना ने एक देश लिया जिसका नाम था टिबेट। अभी प्रॉब्लम ये था कि ये जो टिबेट था ना, ये टिबेट इंडिया और चाइना दोनों के बीच में आता है, ठीक है। तो चाइना को खुजली पड़ी कि ऐसे क्यों है कि, अ, टिबेट जो है वो हम दोनों के बीच में आता है, मेरे को इंडिया के साथ मेरा बाउंड्री शेयर नहीं करना है, ठीक है। तो उसके वजह से चाइना और इंडिया के बीच में टेंशन होने लगा, एक अनबन होने लगी उनके बीच में, ठीक है। So this tension between India and China northern border was rising since 1950। क्यों 1950 में? क्योंकि तभी से ही टिबेट जो है वो आया चाइना के अंडर एंड वो लोग दोनों बाउंड्री शेयर करने लगे। But this tension ended in 1962 because of a war between India and China which was fought on the McMahon line, ठीक है। वो जो बॉर्डर था जिस जो इंडिया और चाइना शेयर कर रहे थे, वो बॉर्डर का नाम था मैकमोहन लाइन एंड उस बॉर्डर पे इन दोनों के बीच में वॉर लड़ी गई जिसमें इंडिया हार गया। बट क्या हो गया, सिचुएशन जो है वो कूल डाउन हो गया एंड चाइना ने बोला चलो ठीक है हम लोग बॉर्डर शेयर कर देंगे, ठीक है। बट वॉर हुआ इनके बीच में, टेंशन था इनके बीच में, तो ये आप याद रखना। अभी ये 1960s में दो बड़े-बड़े इवेंट्स हुए। अभी थर्ड इवेंट क्या हुआ? Third event, Pandit Jawaharlal Nehru became the first prime minister of India, okay. So अभी इंडिपेंडेंस होगा तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट फॉर्म हुआ, तो गवर्नमेंट के लिए एक प्राइम मिनिस्टर चाहिए, तो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन बना? पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब पूरे चैप्टर में देखो कैसे प्राइम मिनिस्टर्स जो है first, second, third, fourth prime minister आते जाएँगे, याद रखना। अभी Jawaharlal Nehru was called as the architect of foreign policy, यानी कि ये जो प्राइम मिनिस्टर थे इन्होंने फॉरेन देशों के साथ बहुत ही अच्छा रिलेशन रखा, ठीक है। उसके वजह से इंडिया जो है वो आज तक न्यूट्रल कंट्री माना जाता है, जिस, जिसके, जिसका सबके साथ अच्छा रिलेशन है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट था। So he is called as the architect of foreign policy.
सेकेंड, उन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन किया? He was regarded for his contribution to the social and economic development of India. जो आप आज डैम्स देखते हो या जो आप कंपनीज देखते हो, ठीक है, बड़े-बड़े कंपनीज है, गवर्नमेंट की कंपनीज है या फिर इतने सारे डैम्स है, वो सब पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ही एनकरेज किया कि जितना हम लोग हमारे देश का इकोनॉमिक डेवलपमेंट करेंगे, सोशल डेवलपमेंट करेंगे, उतना हमारा देश आगे बढ़ेगा। ओके, सो उन्होंने बेसिकली एक स्ट्रक्चर दिया हमारे देश को, हमारे देश को प्रोग्रेसिव बनाया। And then he passed away in 1964। Okay, अभी पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद जो सेकंड प्राइम मिनिस्टर आए वो थे लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, नाम में ही उनका पर्सनालिटी भी आपको पता चल जाएगा। वो बहुत ही बहादुर प्राइम मिनिस्टर थे और उन्होंने भी बहुत ही अच्छे काम किए हमारे देश के लिए। ठीक है, मेनली उन, उनका काम इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सुलह करने के लिए माना जाता है। ठीक है, चलो देखते हैं। So Lal Bahadur Shastri was the second Prime Minister of India and he is famous for his slogan जय जवान जय किसान। ठीक है, तो उस टाइम पे, ठीक है, उस टाइम पे क्या होता था ना, जो फार्मर्स है या फिर जो आर्मी के जो मिलिट्री वाले हैं उनको ज़्यादा भाव नहीं दिया जाता था या उनका ज़्यादा वैल्यू नहीं किया जाता था। एंड बहुत सारे, मैंने बोला ना, बहुत इश्यूज चल रहे थे, सब लोग गरीबी में थे। तो उनको बढ़ावा देने के लिए, उनको इंस्पायर करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए उन्होंने ये स्लोगन निकाला जय जवान जय किसान, कि अगर फार्मर्स एंड मिलिट्री पीपल हमारे, अ, देश में नहीं रहेंगे तो हमारा देश जो है वो वीक बन जाएगा। तो उनको मोटिवेट करने के लिए स्लोगन निकाला। फिर क्या हुआ, इन 1965 मैंने बोला India and Pakistan fought a war for Kashmir. ठीक है, ये कश्मीर के बीच में वो टाइम से ही चला जा रहा था। एंड बीच में कौन आया, रशिया आया, सोवियत यूनियन क्या है, रशिया आया, वो दोनों के बीच में आया। ठीक है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में आया और सुलह करने का उसने ट्राई किया। ठीक है, एंड उसके वजह से रशिया क्योंकि बीच में आया, उसके वजह से इंडिया और पाकिस्तान क्या हो गए, शांत हो गए एंड, अ, सब कुछ ठीक हो गया। लेकिन प्रॉब्लम ये हुआ कि उज़्बेकिस्तान, ठीक है, जब, अ, रशिया जब बीच में आया ना इंडिया और पाकिस्तान के, तो सुलह किधर किया ग-, किया गया था, उज़्बेकिस्तान एक देश है, उस देश के अंदर ताशकंद करके एक जगह है, वहाँ पे उनका सुलह हुआ था। तो लाल बहादुर शास्त्री भी ताशकंद में गए थे सुलह करने के लिए, लेकिन उसके दूसरे ही दिन लाल बहादुर शास्त्री जी का क्या हो गया, डेथ हो गया। ठीक है, 1966 में उनका डेथ हो गया। तो ऐसा माना जाता है कि उनको असैसिनेट कर दिया। नेक्स्ट कौन सी प्राइम मिनिस्टर आई फिर, Indira Gandhi. She was the third prime minister in India and she was the first female prime minister of India. She is known for nationalisation of banks and cancelling pensions of princes. ठीक है, जो बैंक्स है उसको गवर्नमेंट का कर दिया एंड प्रिंसेस जो है उनको, अ, मतलब रिटायर होने के बाद भी पेंशन देते हैं, पैसा देते हैं, वो उन्होंने बोला उनको नहीं मिलेगा। ठीक है।
और उसके पास बहुत अच्छे डिसीजन एबिलिटीज़ थे। अभी ये ध्यान से देखो क्या हुआ इंदिरा गांधी के टाइम, पाकिस्तान जो है वो एक्चुअली दो पार्ट्स में था। एक था वेस्ट पाकिस्तान जो आज का है एंड एक था ईस्ट पाकिस्तान जो है बांग्लादेश, ठीक है, उस टाइम का बांग्लादेश था। अभी जो वेस्ट पाकिस्तान है वो क्या करता था, ऑप्रेसिव पॉलिसीज डालता था बांग्लादेश के ऊपर, ईस्ट पाकिस्तान के ऊपर, तुम हमारा सब कुछ फॉलो करो, तुम हमारा लैंग्वेज बोलो, ठीक है, बांग्लादेशी मत बोलो, उर्दू बोलो। तो इंडिया बीच में आया, इंदिरा गांधी बीच में आई। इंडिया ने क्या किया, India gave freedom to East Pakistan, ठीक है, बांग्लादेश को फ्रीडम दिया। बांग्लादेश को बोला कि हम तुमको इंडिपेंडेंट अपना कंट्री बना देंगे, तुम जो है, अ, तुम लोग को हम बचा देंगे। And movement was led by Sheikh Mujibur Rahman, ठीक है, ये एक बंगाली थे, ठीक है, बांग्लादेशी थे ये, और उनका एक ऑर्गेनाइजेशन था मुक्ति बहिनी। तो ये जो शेख मुजीबुर रहमान और इंडिया की इंदिरा गांधी, ये दोनों ने मिलके बांग्लादेश को फ्री कराया, ठीक है। He was the leader of Bengali people and because of this millions of refugees, Bangladeshi refugees, they came to India and they decided to stay in India and this way India freed Bangladeshis. Okay, so ये बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ इंदिरा गांधी के टाइम पे, और इंदिरा गांधी के अच्छे डिसीजन एबिलिटीज़ के वजह से ही बांग्लादेश को फ्रीडम मिला। ओके, सो 1960s का टाइमलाइन देख लो। 1962 में क्या हुआ, इंडिया वर्सेस चाइना बॉर्डर। 1964 में first prime minister Jawaharlal Nehru died. 1965 में India versus Pakistan. Okay, and 1966 में second prime minister Lal Bahadur Shastri जो है वो ड-, अ, मर गए एंड इंदिरा गांधी ने उनको रिप्लेस किया। ओके, आई होप तुम लोग को ये समझ गया। अभी हम लोग 1970s में जाते हैं। 1960s के इवेंट्स हो गए ख़त्म, अभी हम 1970s में जाते हैं। या, ये याद रखो कौन है अभी तक प्राइम मिनिस्टर, इंदिरा गांधी अभी प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। सो, अभी 1970s में सबसे पहला चीज़ क्या हुआ, independent country called Bangladesh was formed. Because of whom, because of good leadership of Indira Gandhi, ठीक है। इंदिरा गांधी के वजह से एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन गया बांग्लादेश। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद इंडिया जो है वो प्रोग्रेस होने लगा, ठीक है। इंडिया ने बोला कि चलो हमने सोशल डेवलपमेंट कर दिया, जैसे मैंने बताया ना जवाहरलाल नेहरू ने डैम्स बनाया, कंपनीज बनाया, प्रोग्रेस हो रहा था। अभी साइंटिफिक सेक्टर में क्या करेंगे, साइंटिफिक सेक्टर में एटॉमिक एनर्जी का उन्होंने ये किया, प्रोग्रेस किया। They started underground testing of atomic devices at Pokhran in Rajasthan in 1974। अब आपको मालूम है आज के ज़माने में एटॉमिक एनर्जी कितना इंपॉर्टेंट है, एटॉमिक पावर प्लांट्स वगैरह है, तो ये जो है 1970s में ही शुरू हो गया इसका टेस्टिंग, ठीक है।
Third, Sikkim became a part of India. मैंने बोला ना सब जो देश है वो वोट कर रहे थे, कौन इंडिया में रहेगा, कौन पाकिस्तान में रहेगा, कौन इंडिपेंडेंट रहेगा। तो सिक्किम जो था उसने डिसाइड किया कि मैं इंडिया में ज्वाइन करूँगा and it became a full fledged state in Indian federation. मैंने बताया ना इंडियन फेडरेशन मतलब इंडिया का जो ग्रुप ऑफ स्टेट्स जो बन रहा था इंडिपेंडेंस के बाद, उसके बाद इंडिया का स्टेट, अ, जो है सिक्किम बन गया इन 1975। अभी 1975 आ गया। 1975 से लेके 1977 बहुत ही अनस्टेबल टाइम था, ठीक है। This time was called as period of national emergency. अब ये क्या है और ये कैसे हुआ, अचानक से इतना गर्म मामला कैसे हो गया? क्या हुआ कि इलाहाबाद हाई कोर्ट था इन 1974, इट गेव वर्डिक्ट, उसने ये, अ, बोला, मतलब उसने ये, अ, बताया ये चीज़ कि Indira Gandhi had misused government machinery for election campaign. Government services जैसे कि गवर्नमेंट की गाड़ियाँ या फिर गवर्नमेंट के, अ, जो लोग हैं, ऑफिसर्स हैं, उनको आप इलेक्शन के टाइम यूज़ नहीं कर सकते हो। ओके, इलेक्शन के टाइम तुमको खुद का गाड़ी, खुद का सब कुछ यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो इंदिरा गांधी को बोला गया था कि इंदिरा गांधी ने गवर्नमेंट के रिसोर्सेज यूज़ किया खुद के इलेक्शन के कैंपेन के लिए। So because of this, this led to nation wide strikes and protest कि इंदिरा गांधी ऐसे कैसे कर सकती है, गवर्नमेंट का, का कैसे यूज़ कर सकती है machinery for her election campaign. Okay, and the situation became complicated by movement led by Jayaprakash Narayan. Jayaprakash Narayan एक थे, लीडर थे, जिन्होंने स्ट्राइक किया, ठीक है, इंदिरा गांधी के अगेंस्ट, तो उसके वजह से और अनस्टेबल हो गया situation and this led to national emergency. तो कभी भी ना अगर गवर्नमेंट बहुत ही, अ, हेल्पलेस हो जाता है या गवर्नमेंट के पास एक ऐसा सिचुएशन आ जाता है जहाँ पे उसको, अ, कुछ एकदम you know, a, extreme measure लेना पड़ता है, तो गवर्नमेंट क्या करता है, नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करता है। इसमें क्या होता है, इसमें तुम्हारे fundamental rights, fundamental rights of Indian citizens जो है वो सस्पेंड हो जाते हैं, या, यानी कि तुम्हारा मूवमेंट जो है वो कंट्रोल्ड हो जाता है, ठीक है। जो स्ट्राइक हो रहे हैं, जो रैली हो रहे हैं, तुम्हारा जो राइट्स है उसको थोड़े टाइम के लिए सस्पेंड कर दिया जाता है ताकि मूवमेंट वगैरह कम हो जाए एंड जो देश है वो स्टेबल हो जाए, डिसिप्लिन्ड हो जाए। ओके, तो ये हुआ। अभी 1977 के बाद क्या हुआ? अभी ऑब्वियसली सब लोग को लगा कि इंदिरा गांधी ने कुछ गलत किया है, तो अभी क्या करेंगे हम, इलेक्शन वापस करेंगे ताकि इंदिरा गांधी को हम निकाल दें और दूसरी पार्टी को हम इलेक्ट करें। सो दो पार्टी आई, एक जनता पार्टी आई जिसका मोरारजी देसाई था लीडर और दूसरी थी कांग्रेस पार्टी। तो ऑब्वियसली कौन जीता? जनता पार्टी जीता, ठीक है। एंड मोरारजी देसाई जो है वो रिप्लेस हो गए इंदिरा गांधी के जगह पे, Morarji Desai became the fourth prime minister. Okay, अभी जनता पार्टी कैसे बना था? जनता, ठीक है, वो दो चार पार्टी को मिला के एक पार्टी बनाया था, समझ रहे हो? ऐसा करते हैं गवर्नमेंट में, दो चार छोटे छोटे पार्टी जो है वो एक पार्टी बन जाती है, बड़ी पार्टी। तो because of internal differences inside the party, अंदर अनबन हो रही थी, उसके वजह से Morarji Desai had to resign and उनके जगह पे चरण सिंह जो है उसी पार्टी के एक और लीडर चरण सिंह जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन गया, ठीक है। बट उनका भी गवर्नमेंट शॉर्ट लिव्ड ही था, मतलब किसी को भी जनता पार्टी जो है वो समझा नहीं, किसी को भी अच्छा नहीं लगा, ठीक है। सो उसके वजह से क्या हुआ, फिर से इलेक्शन कंडक्ट हुए 1980 में, ठीक है। आप देख रहे हो अगर हम लोग गवर्नमेंट से सेटिस्फाइड नहीं रहते, वैसे गवर्नमेंट पाँच साल तक चलती है, बट अगर आप सेटिस्फाइड नहीं रहोगे तो फिर से इलेक्शन कंडक्ट होते एंड इस टाइम कांग्रेस पार्टी जो है वो जीत गई, फिर से जीत गई कांग्रेस पार्टी एंड इंदिरा गांधी फिर से प्राइम मिनिस्टर बन गई। ओके, सो ये था 1970s के इवेंट्स। 1970s बहुत ही इंटरेस्टिंग था। ओके, सो 1970s का टाइमलाइन कैसा है? 1974 में हमने क्या डिसाइड किया, अब हम साइंटिफिक डेवलपमेंट करेंगे, सो एटॉमिक एनर्जी के टेस्ट्स करेंगे, ठीक है, पोखरण में, राजस्थान में। उसके बाद 1975, 1975 में सिक्किम जो है, सिक्किम ने क्या डिसाइड किया कि मैं इंडिया की देश बन जाऊंगी। ओके, सिक्किम इंडिया का पार्ट बन गया और जैसे ही सिक्किम इंडिया का पार्ट बन गया, पीरियड ऑफ नेशनल इमरजेंसी जो है वो शुरू हो गया। 1975 में ही सिक्किम बना एंड 1975 में ही नेशनल इमरजेंसी शुरू हो गया, ठीक है। एंड 1977 तक ये चला एंड 1977 में there was end of national emergency. Okay, फिर जनता party I. Okay, and then 1980 में फिर से जनरल इलेक्शंस इलेक्ट हुआ क्योंकि किसी को भी जनता पार्टी समझा नहीं एंड जनरल इलेक्शंस में इंदिरा गांधी फिर से प्राइम मिनिस्टर बन गए। ओके, सो ये 1970s का सीन था। अब हम लोग 1980s में आएंगे। 1980s is said to be a time of political unrest, ठीक है। पॉलिटिक्स 1980s में बहुत ही पॉलिटिक्स हुआ, बहुत ही अनरेस्ट था, ठीक है। कोई भी एक गवर्नमेंट स्टेबल नहीं था, कोई भी कुछ भी स्टेबल नहीं था, पॉलिटिक्स में बहुत इश्यूज हो रहे थे। सो फर्स्ट इशू क्या था, नॉर्थ ईस्ट चैलेंज का, ठीक है। अभी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में जो सिख्स है, जो पंजाबीज है, उन्होंने बोला कि हम लोग को एक इंडिपेंडेंट स्टेट चाहिए खुद का, हमको इंडिया का पार्ट नहीं रहना है, हमको खुद का इंडिपेंडेंट स्टेट चाहिए, खालिस्तान, ठीक है। एंड अभी जो इंडिया है, इंडिया मान नहीं रहा था, इंडिया बोला नहीं तुम हमारे, हमारी स्टेट हो। तो उसके वजह से क्या किया, पाकिस्तान बीच में आया। ऑब्वियसली अगर किधर भी कुछ अनबन चल रही है पाकिस्तान आके कूदेगा। So Pakistan lent army for the movement. Pakistan ने बोला ये लो ये लो मेरा आर्मी लो, तुम करो प्रोटेस्ट।
And they had taken shelter in the Golden Temple in Amritsar. ठीक है, जो आर्मी आई पाकिस्तान की वो अमृतसर में रह रही थी। अभी इंडिया ने भी खुद की आर्मी भेजी, किसने भेजा? इंदिरा गांधी ने भेजा। ठीक है, इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर है, तो इंदिरा गांधी ने आर्मी भेजा अपना उधर। एंड क्योंकि उधर वो लोग वॉर कर रहे थे, उनके जो you know holy place है अमृतसर, तो वहाँ पे क्योंकि वॉर चल रहा था, इंदिरा गांधी का एक पर्सनल बॉडीगार्ड था, वो भी एक सिख था। ठीक है, तो उसको गुस्सा आया कि इतने अच्छे जगह पे ये लोग कैसे वॉर कर सकते, तो उसने क्या कर दिया, उसने उसको असैसिनेट कर दिया 1984 में। ठीक है, इंदिरा गांधी के खुद के पर्सनल असिस्टेंट ने जो सिख था उसने उसको 1984 में असैसिनेट कर दिया। एंड एक और अभी ये होने के बाद एक और ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम था ULFA, United Liberation Front of Assam, वो भी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में ही है, तो उसने भी प्रोटेस्ट किया कि अगर पंजाब को अपना इंडिपेंडेंट देश चाहिए तो मुझे भी अपना इंडिपेंडेंट देश चाहिए। ठीक है, तो देख रहे हो किस तरीके से पॉलिटिकल अनरेस्ट था देशों के बीच में, मुझे इंडिपेंडेंट रहना है, मुझे इंडिपेंडेंट रहना है। ओके, अभी नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट हुआ साउथ चैलेंज। अभी देखो इंदिरा गांधी जो है वो because of this North East India के चैलेंज, पंजाब के सीन के वजह से इंदिरा गांधी का क्या हो गया है, असैसिनेशन हो गया है, अब वो, अ, प्राइम मिनिस्टर नहीं है। ओके, अब इंदिरा गांधी के बाद कौन आया? इंदिरा गांधी के बाद उसका बेटा राजीव गांधी आया। ठीक है, Rajiv Gandhi became the prime minister of India and he is known for scientific and economic development of India. उनके टाइम पे साइंस के सेक्टर में ना बहुत प्रोग्रेस हुआ, बहुत बहुत प्रोग्रेस हुआ। जो आज हम लोग बी ए आर सी ये सब बड़े-बड़े कंपनीज का नाम सुनते हैं, उनके वजह से ही हुआ है। हमारा साइंटिफिक सेक्टर बहुत आगे बढ़ा उनके टाइम पे। Okay, so he is known for the scientific and economic development of India. And he also tried to solve issues between Tamil minority people and Sri Lankan people. अभी हम साउथ में आ गए, नॉर्थ को छोड़ो साउथ में आ गए। साउथ में भी इश्यूज चल रहे थे कि त-, अ, श्रीलंका में मेन जो श्रीलंकन लोग थे उनका लैंग्वेज था और तमिल भी लोग थे जो श्रीलंका में रहते थे। अभी दोनों के बीच में अनबन कि श्रीलंका बोलता था मुझे सिर्फ अपने लोगों को ही ब-, बिठाना है, तमिल को नहीं बिठाना है। तो तमिल लोग बोलते थे नहीं नहीं हमको भी रहना है इधर। ओके, तो इश्यूज हो रहा था। अभी राजीव गांधी आया बीच में, बट राजीव गांधी सॉल्व नहीं कर पाया इशू, तो तमिल जो है वो बहुत गुस्सा हो गए and they decided to take revenge by assassinating him. ये हम आगे चल के देखेंगे कि कैसे उसको असैसिनेट किया। ठीक है, ये याद रखो बस कि तमिल जो है वो खुश नहीं है राजीव गांधी से। ठीक है, अभी क्या हुआ इसके बीच में, अभी बीच में क्या हुआ, Rajiv Gandhi was accused for corruption. ठीक है, सो क्या हुआ ना, ये बहुत ही बड़ा स्कैम है, गूगल में जाके सर्च भी करो, बहुत बड़ा स्कैम है, हर्षद मेहता जैसे ही स्कैम है ये। This is this scam is known as Bofors scam. So क्या हुआ ना, ऐसा माना जाता है कि राजीव गांधी का जो गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट है, उसने रिश्वत खाई एक फॉरेन कंपनी से, ठीक है, और वो फॉरेन कंपनी जो है वो स्वीडन में था, जिसका नाम था बोफोर्स, ठीक है। और ये जो कंपनी है ये कैनन बॉल जो है बेचता है, मतलब गन्स है, कैनन गन्स है वो बेचता है। तो वो इलीगली सीक्रेटली इंडियन गवर्नमेंट जो है वो उनसे ले रहा था गन्स और उनको पैसा दे रहा था उनके जगह पे, मल्टी मिलियन डॉलर कॉन्ट्रैक्ट था। तो ये बड़ा स्कैम माना जा रहा था कि राजीव गांधी ने क्या किया, राजीव गांधी ने इलीगल ट्रेडिंग किया और रिश्वत खाया और उसके वजह से उनको एलेज किया गया, उन, उन पे आरोप लगाया गया। But he was dropped from accusations by court in 2004। बहुत लंबा ये केस चला एंड 2004 में जाके उनको इस चीज़ से ड्रॉप किया गया, ये चार्जेस जो है उनसे ड्रॉप किया गया, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा स्कैम हुआ था। अभी नेक्स्ट क्या हुआ, नेक्स्ट था जनरल इलेक्शन स्टार्टेड। अभी देखो राजीव गांधी से भी लोग खुश नहीं थे, बरोबर, मैं बोला ना उसको करप्शन के लिए आरोप ब-, डाला गया, तो जनरल इलेक्शन हुए राजीव गांधी की पार्टी से और एक कोएलेशन ग्रुप हुआ। कोएलेशन ग्रुप मतलब बहुत छोटी-छोटी पार्टीज एक पार्टी बनते हैं, बरोबर। तो जनता दल था दूसरी पार्टी का ना, नाम, और उस पार्टी का कौन था लीडर, विश्वनाथ प्रताप सिंह। तो ऑब्वियसली कौन जीता, कौन जीता, जनता दल जीता, ठीक है, क्योंकि राजीव गांधी से लोग खुश नहीं थे, उसको आरोप लगाया गया करप्शन का। ओके, सो जनता दल जीत गया and Vishwanath Pratap Singh became the prime minister. Okay, but ये भी बेचारे जो है इन्होंने भी रिज़ाइन कर, कर दिया। क्यों? क्योंकि इनके भी पार्टी के अंदर बहुत सारी अनबन हो रही थी। देखो जो, जब बहुत सारी छोटी पार्टीज एक पार्टी बनती है तो अनबन तो होती है, कोई लीडर बोलेगा मैं ज़्यादा अच्छा हूँ, कोई लीडर बोलेगा मैं ज़्यादा अच्छा हूँ, ठीक है। तो, अ, विश्वनाथ प्रताप सिंह के जगह पे चंद्रशेखर जो है वो रिप्लेस हो गए in 1990, but the government was short lived, ठीक है। उनका भी गवर्नमेंट 5 साल तक नहीं चल पाया, बहुत कम टाइम तक चला। फिर वापस इलेक्शन कंडक्ट हुए 1991 में, ठीक है। एंड इस इलेक्शन में जब उनका कैंपेन चल रहा था तो क्या हुआ, Tamil terrorist organisation in Sri Lanka, याद है तमिल जो है वो राजीव गांधी से खुश नहीं थे ना श्रीलंका में, तो ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन था इसका नाम था liberation tigers of Tamil Eelam, ठीक है। एलम का मतलब क्या होता है, एलम का मतलब होता है कंट्री, ठीक है। So liberation tigers of Tamil Eelam ये एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन था और इसने राजीव गांधी को असैसिनेट कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से राजीव गांधी का भी असैसिनेशन हुआ। अभी towards the end of 19 में बोला ना कितना पॉलिटिकल अनरेस्ट है, एक था नॉर्थ ईस्ट में अनरेस्ट हुआ एंड दूसरा साउथ में अनरेस्ट हुआ एंड राजीव गांधी के ऊपर आरोप वगैरह भी लगाए गए थे।
Towards the end of 1980s, the tension between India and Pakistan for Jammu and Kashmir had increased. ठीक है, उन, अ, पहले से ही ये चली आ, आ रही है लड़ाई कि इंडिया को, ज-, इंडिया को भी चाहिए जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान को भी चाहिए जम्मू कश्मीर। तो ये जो है ये और भी ज़्यादा टेंशन इंक्रीज हो गया, which led to terrorism which exist even today. Okay, so 1980s का टाइमलाइन क्या है, एकदम इंटरेस्टिंग था 1980s। उसका टाइमलाइन सबसे पहले क्या हुआ, नॉर्थ ईस्ट इंडिया चैलेंज। ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया इंदिरा गांधी के टाइम का है, ठीक है। पंजाब का इशू हुआ, ठीक है, इंदिरा गांधी के टाइम पे। एंड 1984 में इंदिरा गांधी जो है उनको असैसिनेट कर दिया गया, उनके पर्सनल बॉडीगार्ड ने ही उनको असैसिनेट कर दिया। फिर इंदिरा गांधी के बाद कौन आया, साउथ चैलेंज, राजीव गांधी का ये टाइम है, ठीक है। साउथ चैलेंज राजीव गांधी का टाइम है। एंड उनको करप्शन के लिए भी ब-, बोला, साउथ चैलेंज के साथ ही साथ करप्शन भी बोला। एंड then 1919 को जनरल इलेक्शंस जो है वो कैरी आउट हुआ। सो आज के लिए इतना ही, बाकी का हम नेक्स्ट लेक्चर में देख लेंगे। बाय।
हे, सो आपको आज का लेक्चर कैसे लगा नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बता देना। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो किसके लिए रुके हो, लाइक कर दो। एंड इस वीडियो को जितने फ्रेंड्स तक शेयर कर सकते हो उतने फ्रेंड्स को शेयर करो ताकि उनकी भी दिमाग की बत्ती आपके जैसे खुल जाए। लास्टली, अगर ये वीडियो आपको किसी भी वे में हेल्प किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें इससे बहुत खुशी होएगी। Thank you.